Hello friends, welcome to study master. मैं हूं आपका फ्रेंड जी एस राय। फ्रेंड्स, आज है दो सितंबर, आज के Current Affairs करेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, अगर आपको पीडीएफ फाइल डाउनलोड करनी है तो आप हमारी official website study master official dot com visit कर सकते हैं या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर जाकर आप लोग हमारी जो पीडीएफ फाइल है वो फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। आपको और भी बहुत सारी वीडियोस की पीडीएफ फाइल वहां पर मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज के जो Current Affairs है। केंद्र सरकार ने केरल का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया है? तो उसका राइट आंसर है आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने तेलंगाना का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया है? तो वो है तमिलसाई सुंदरराजन। तो तेलंगाना का नया राज्यपाल बहुत इंपॉर्टेंट है, Current Affairs में क्वेश्चन आपको जो है डायरेक्टली किसी भी एग्जाम में मिल सकता है, तमिस तमिलसाई सुंदरराजन। नेक्स्ट है क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने महाराष्ट्र का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र का है भगत सिंह कोश्यारी। तो केंद्र सरकार ने हिमाचल प्रदेश का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया है? बंडारू दत्तात्रेय। राजस्थान के नए राज्यपाल कौन है? तो कलराज मिश्र। कलराज मिश्र ने पिछली बाईस जुलाई को हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल के तौर पर शपथ ली थी, लेकिन नई अधिसूचना के तहत उन्हें अब राजस्थान का स्थानांतरित कर दिया गया है। अब देख लीजिए, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट है आपके लिए फैक्ट लेकर आया हूँ। राज्य कौन कौन से राज्य का पहले राज्यपाल कौन थे और अब कौन है, तो आप ये विशेष जो है इसको स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं क्योंकि ये आपके बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है। राजस्थान के पहले थे कल्याण सिंह, अब है कलराज मिश्र। तो ये कल्याण सिंह और कलराज मिश्र, ठीक है, नई नियुक्ति हो गई है। हिमाचल प्रदेश पहले थे कलराज मिश्र, अब है बंडारू दत्तात्रेय। महाराष्ट्र के सी विद्यासागर राव थे, लेकिन अब है भगत सिंह कोश्यारी। केरल के पी सदाशिवराम और अब है Arif Mohammad Khan. Telangana E S L Narasimhan और अभी है तमिलसाई सुंदरराजन। तो ये नई नियुक्तियां बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये जरूर याद रखनी है। एग्जाम में डायरेक्ट आपको एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा। यहाँ पे पांच हैं, पांच में से कोई एक तो आपको डायरेक्ट मिल जाएगा, तो इसलिए ध्यान से ये याद रख लीजिए। टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले तीसरे भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? जसप्रीत बुमराह। परमाणु परीक्षण के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। हाल ही में भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन बनी है? तो वो है शालिजा धामी। उन्होंने गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस में चेतक हेलीकॉप्टर की इकाई के फ्लाइट कमांडर का कार्यभार संभाला हुआ है। फ्लाइट कमांडर का पद फ्लाइट कमांडर यूनिट में दूसरा बड़ा पद होता है। इसका अर्थ है कि धामी कमांडर अफसर के बाद यूनिट में दूसरी बड़ी अधिकारी हैं। अभी शैलजा धामी के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिए। शैलजा धामी पंजाब के लुधियाना में पली बड़ी हैं। वह भारतीय वायुसेना की फ्लाइंग ब्रांच की स्थायी कमीशनिंग अफसर हैं। वे हेलीकॉप्टर उड़ाती हैं। जो पहली महिला पहली फाइटर पायलट थी वो थी Avani Chaturvedi. Next, U N C C D की conference of parties COP fourteen का आयोजन दो सितंबर से तेरह सितंबर दो हज़ार उन्नीस किस देश में किया जाएगा? तो वो भारत के अंदर किया जाएगा फ्रेंड्स, ये याद रखिए। ये कहाँ पर किया जाएगा? ग्रेटर नोएडा में। राष्ट्रीय पक्षी विष विज्ञान केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई है? कोयम्बटूर के अंदर।
और चलिए इंपॉर्टेंट वन लाइनर देख लीजिए। वो तो थे क्वेश्चंस, अब इंपॉर्टेंट वन लाइनर। फ्रेंड्स ऐसा होता है कि डिफरेंट डिफरेंट मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में कंफ्यूजन रह जाती है कि सर वो तो क्वेश्चन थे, अभी वन लाइनर इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो फ्रेंड्स कुछ P I B, press information bureau, कुछ क्वेश्चन वहाँ से उठाए जाते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। पी आई बी, the Hindu, Dainik Jagran और बहुत सारे न्यूज़पेपर जिसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलती हैं, क्योंकि हमारी जो पूरी टीम है पहले सारे न्यूज़पेपर पढ़ती है, उसके बाद पी आई बी पढ़ती है और कुछ ऑफिशियल वेबसाइट को फॉलो करती है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपके लिए एक ही पी डी एफ फाइल के अंदर आपको प्रोवाइड करा दी जाती हैं, या फिर आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो इसलिए फ्रेंड्स ट्वेंटी से थर्टी क्वेश्चन बन जाते हैं डेली और वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। हम ये नहीं है कि हम खाना पूर्ति नहीं करते, सिर्फ एक फॉर्मेलिटी कर दी कि हाँ दस क्वेश्चन करवा दिए और बात खत्म। फ्रेंड्स क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो सारी आपको देखनी चाहिए, तो आप यहाँ पर जरूर देखा कीजिए। डेली वीडियो यहाँ पर पब्लिश की जाती है। और फ्रेंड्स सितंबर दो हज़ार उन्नीस current affairs के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। डेली की current affairs की वीडियो उसके अंदर ऐड आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वो उसका लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर आप लोग उसको देख सकते हैं सभी वीडियोस को। गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर की स्थापना किस शहर में की जाएगी? नागपुर के अंदर। हाल ही में सुर्खियों में रही कंदांगी साड़ी किस राज्य से संबंधित है? तमिलनाडु से। कंदांगी साड़ी और डीडीगुल ताले को जी I tag प्रदान किया गया है। चलिए फ्रेंड्स ये बताइए तमिलनाडु के सी एम कौन है? मैंने कल बताया था आपको। एम एस एम ई स्टार्टअप तथा महिला उद्यमियों के विकास के लिए गवर्नमेंट ई मार्केटप्लेस ने किस संगठन के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उन्होंने सिडबी, अब सिडबी की फुल फॉर्म देख लीजिए, small industry development bank of India. Next देख लीजिए, ट्यूबरक्लोसिस का मुकाबला करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उपयोग के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस संस्थान के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उन्होंने किया Wadhwani institute for artificial intelligence. तो वाधवानी इंस्टीट्यूट जरूर याद रखिए। हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला पैरा एथलीट कौन बनी है? तो वो बनी है दीपा मलिक। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पर, और एक इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो उन जितने भी खिलाड़ी उनका चयन किसने किया किसने किया था? एक समिति ने किया था, और उस समिति के जो है प्रमुख कौन सा है? जस्टिस मुकुंद शर्मा। तो ये याद रख लीजिए, जस्टिस मुकुंदम कम शर्मा, तो ये उनकी जो समिति के प्रमुख थे, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हाल ही में सुर्खियों में रहा स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी किस देश से रिलेटेड है? वो इटली से। स्ट्रोम्बोली क्या है? ये एक छोटा सा द्वीप है। अंतर्राष्ट्रीय आपदा प्रतिरोध क्षमता पूर्ण अधोसंरचना गठबंधन सी डी आर आई की स्थापना किस शहर में की जा रही है? नई दिल्ली के अंदर। कजान में विश्व कौशल प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एस अस्थवा नारायण किस राज्य से संबंधित हैं? तो वो ओडिशा से हैं, याद रख लीजिए। हाल ही में सुर्खियों में रही गजनवी मिसाइल किस देश से संबंधित है? तो पाकिस्तान से संबंधित है गजनवी मिसाइल। अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से पढ़ लेते हैं। पाकिस्तान ने गजनवी मिसाइल का परीक्षण कर लिया है। यह मिसाइल परीक्षण हथियार ले जाने में सक्षम है। यह मिसाइल दो सौ नब्बे किलोमीटर की रेंज तक अपने लक्ष्य को ध्वस्त कर सकती है।
यह एक बैलिस्टिक मिसाइल है। इसके मुख्य बिंदु देख लीजिए। इस मिसाइल के दायरे में पंजाब, हिमाचल, Haryana, जम्मू, राजस्थान, गुजरात आ जाएंगे। गजनवी सतह से सतह तक मार कर सकने वाली मिसाइल है। गौरतलब है कि पाकिस्तान ने छब्बीस अगस्त को भारत को इस परीक्षण के बारे में सूचित किया था, क्योंकि अक्टूबर दो हज़ार पाँच में भारत और पाकिस्तान के बीच में <clears throat> missile protocol missile test protocol पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इस प्रोटोकॉल के तहत इस प्रकार के परीक्षण से पूर्व देश को सूचना सूचित करना आवश्यक है। गौरतलब है कि जब से भारत ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाया है, तब से दोनों देशों के बीच में संबंध काफी तनावपूर्ण हो गए हैं। पाकिस्तान लगातार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के विरुद्ध दुष्प्रचार करने का प्रयास कर रहा है, जिसमें उसे कोई विशेष सफलता नहीं मिली है। तो ये आपके लिए पूरी इन्फॉर्मेशन थी। नेक्स्ट देख लीजिए, किस केंद्रीय मंत्रालय ने अंगीकार नामक अभियान शुरू किया है? केंद्रीय आवास तथा शहरी मामले मंत्रालय ने अंगीकार नामक अभियान शुरू किया है। चलिए क्वेश्चन ऑफ the day देख लीजिए। आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। फ्रेंड्स, आपको डेली क्वेश्चन दिया जाता है। ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट रहता है, मैं आपको बताता हूँ कि जितने भी आप एग्जाम दो हज़ार उन्नीस में देने वाले हैं उसके अंदर जितने भी मैं आप क्वेश्चन ऑफ the day देता हूँ, इसमें से एक दो एक दो क्वेश्चन फ्रेंड्स एक वीक के अंदर दो क्वेश्चन डायरेक्ट इंपॉर्टेंट रहते ही रहते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। और मान लीजिए वहाँ पर सौ क्वेश्चन आपसे पूछ जाएंगे तो चार से पाँच जो है क्वेश्चन ऑफ the day में से आपको चार पाँच क्वेश्चन तो ऐसे ही कवर हो जाएंगे कि आपने जो चलते चलते पढ़े थे और कमेंट करके किसी का कमेंट में आंसर पढ़ा था और किसी का कमेंट में आंसर किया तो आपको वो हो जाएंगे। Who is the first president of India? तो भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो नीचे कमेंट में जरूर बताइए। अभी फ्रेंड्स ठीक है, ये तो कोई बता सकता है, लेकिन उनका टाइम पीरियड, उनका कार्यकाल जरूर बताइए कब से कब तक वो रहे थे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि दूसरों का फायदा हो जाए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाए। फ्रेंड्स, कौन कौन रेलवे की तैयारी कर रहे हैं प्लीज़ बताइए, क्योंकि हम रेलवे के लिए एक नया बैच शुरू करने वाले हैं। रेलवे के लिए हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे आपको, जो रेलवे को टारगेट करेंगे। और रेलवे को टारगेट करने का मतलब है कि जो आपके पचास क्वेश्चन जी के के या जी एस के रहेंगे उसमें से आपको जो है अड़तालीस क्वेश्चन तक बिल्कुल ठीक ठीक आपके हो जाए, हम यही चाहेंगे। तो आपके लिए बहुत अच्छे से पी डी एफ तैयार करवाएंगे और बहुत अच्छे से आपको जो है वीडियोस प्रोवाइड करवाएंगे। Thank you so much, take care, bye bye, God bless you all, आपका दिन शुभ हो।